अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर 29 पढ़ाने जा रही हूँ, जो कि एक gazal है। और ये gazal Ahmad feraz की लिखी हुई है। Ahmad feraz की पहली gazal आप लोगों को पढ़ना है चैप्टर नंबर 29 में, और दूसरी gazal भी पढ़ना है जो कि चैप्टर नंबर 30 में, यानी कि 30 में, चैप्टर नंबर जो 30 है उसमें आप लोगों को Ahmad feraz की दूसरी gazal को पढ़ना है। यानी कि Ahmad feraz की आप लोगों को दो gazal पढ़ना है। पहली gazal चैप्टर नंबर 29 है, दूसरी gazal चैप्टर नंबर 30 यानी कि 30 है। ठीक, तो हम लोग पहली gazal को सबसे पहले पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 30 यानी कि दूसरी gazal को पढ़ेंगे। ठीक, और gazal किसे कहते हैं मैं सब कुछ बता चुकी हूँ, gazal में क्या क्या चीज़ें होती है। अगर आप सच में जानना चाहते हैं, if you really want to know then you can watch my previous video. आप मेरा प्रीवियस वीडियो यानी कि इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हैं, जिसमें मैं आप लोगों को gazal के बारे में बताई हूँ कि gazal किसे कहते हैं। ठीक, डायरेक्ट हम लोग Ahmad feraz यानी कि इस चैप्टर के जो लेखक हैं, मुसन्निफ़, उनके बारे में समझते हैं, कुछ डिटेल्स जान लेते हैं और उसके बाद से फटाफट हम लोग इस gazal को पढ़ेंगे और प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका मतलब समझाऊंगी। ठीक है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, और उसके बाद से आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है और लाइक करना है। शेयर लाइक करना तो भूलिएगा ही मत। ठीक, तो सबसे पहले Ahmad feraz यानी कि मुसन्निफ़, लेखक के बारे में जानिए। देखिए, इनकी पैदाइश हुई थी 1933 ईस्वी में पेशावर में। ठीक, क्वेश्चन पूछता है कि Ahmad feraz की पैदाइश कहाँ हुई थी और ऑप्शन में दिया रहता है पेशावर, तो आप लोग को पेशावर टिक करना है। ठीक, वैसे पेशावर आप लोग को हमेशा याद रखना है कि Ahmad feraz की पैदाइश पेशावर में हुई थी। और उसके बाद से सन भी याद रखिएगा कि 1933 ईस्वी में। हो सकता है कि इस बार ये पूछ दे कि Ahmad feraz की पैदाइश कब हुई थी और ऑप्शन में दिया रहे 1933 ईस्वी। ठीक, तो दोनों याद रखना ज़रूरी है। और इनकी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा जो है वो घर पर हुई थी, प्रारंभिक शिक्षा घर पर हुई थी, क्योंकि घरेलू माहौल जो था ना वो अदबी और शायराना था। यानी कि इनके घर का माहौल, इनके घर के लोग जो है वो पढ़े लिखे थे, अदबी था, और इसीलिए Ahmad feraz की शुरुआती शिक्षा घर पर ही हुई। ठीक, और शायराना भी था घरेलू माहौल, यानी कि घर के लोग शेर व शायरी भी किया करते थे। और शायद यही वजह थी कि Ahmad feraz भी बचपन से जब वो पढ़ रहे थे उसी वक्त से ये शायरी करना शुरू कर दिए। ठीक है, आगे बढ़िए। अदबी और शेरी खिदमात का एतराफ़ करते हुए कराची यूनिवर्सिटी ने उन्हें डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री से नवाजा। देखिए, जब Ahmad feraz बच्चे थे, यानी कि बचपन से ही वो शेर व शायरी करना शुरू कर दिए, जब उनके पढ़ाई लिखाई का ज़माना चल रहा था उसी वक्त से ये शेर व शायरी करना शुरू कर दिए और बहुत ही अच्छे और ख़ूबसूरत अंदाज़ में शेर व शायरी करते थे। ठीक, और इनका एक अहम रोल है कि ये शेर व शायरी और उसके बाद से अदब को बढ़ाने के लिए बहुत अहम भूमिका है इनका। ठीक है, अदब को बढ़ाने में और शेर व शायरी को एक तरह से फैलाने में, विस्तार करने में इनका अहम योगदान था। ठीक है, अदबी और शेरी खिदमात का एतराफ़ करते हुए, यानी कि Ahmad feraz अदब और शेर व शायरी को बढ़ावा देने में इनका अहम अहम रोल था, अहम योगदान था। और उसी का एतराफ़ करते हुए, उसी के शाबाशी देते हुए कराची यूनिवर्सिटी ने कराची यूनिवर्सिटी ने डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री जो है ना Ahmad feraz को दी, डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की डिग्री से नवाजा। ठीक है, आगे बढ़िए। Ahmad feraz कई जगह मुलाजमत किए। Ahmad feraz जो है ना वो कई जगह जाकर मुला-, मुलाजमत किए। देखिए मैं लिख भी दी हूँ, पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर के तौर पर, डायरेक्टर जनरल ऑफ लिटरेचर ये बने थे। उसके बाद से नेशनल बुक फाउंडेशन पाकिस्तान की ये मैनेजिंग डायरेक्टर के पोस्ट पर भी रह चुके हैं। मतलब इतने जगह जाकर वो जॉब किए हैं। ठीक, और भी बहुत सारे जगह जॉब किए हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वही मैं आप लोगों को बता दी हूँ। ठीक, और आगे बढ़िए। पाकिस्तान के बेहद मकबूल शायर जो रुमानी मिजाज के शायर हैं, Ahmad feraz जो है ना पाकिस्तान के बहुत ही मशहूर और मकबूल शायर थे और ये याद रखिएगा रुमानी मिजाज के शायर थे। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Ahmad feraz किस मिजाज के शायर थे, रुमानी मिजाज का ऑप्शन में दिया रहेगा तो आप लोग टिक कर लीजिएगा। ठीक, और Ahmad feraz जो है ना वो टोटल बारह किताब लिखे थे शेर व शायरी का, नहीं बारह किताब, ये नहीं दिया गया है कि शेर व शायरी क्या है कि किस चीज़ का, सिर्फ इतना लिखा गया है कि उनका बारह किताब था, बारह मजमुआ शाये हुआ। ठीक, और माहनामा यानी कि मंथली मैगज़ीन पत्रिका का नाम यहाँ पर लिख दी हूँ मैं, इश्तियाक, दास्तान, हफ्तावार वगैरह वगैरह, इन्होंने ढेर सारे माहनामा भी लिखे हैं। ठीक, और अपनी मौत से पहले बिहार के दरभंगा के मुशायरे में तशरीफ़ लाए। अपने मौ-, मौत से पहले दो हज़ार नौ ईस्वी में लाए थे। दो हज़ार नौ में जो है ना ये बिहार के दरभंगा के मुशायरे में तशरीफ़ लाए थे Ahmad feraz। तो ये हो गया Ahmad feraz के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस gazal के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। ठीक, तो ये देखिए मैं ले ली। लिखे हैं शुरुआत में Ahmad feraz कि दौलत दर्द को दुनिया से छिपाकर रखना, आँख में बूंद न हो दिल में समंदर रखना। अब ज़रा इस लाइन पर गौर कीजिए और इसका मतलब समझिए। दौलत दर्द को दुनिया से छिपाकर रखना यानी कि जो दर्द की दौलत है, तुम्हारे अंदर जो दर्द है, दर्द की दौलत, उसे दुनिया से छिपा कर रखना। दुनिया को दिखना नहीं चाहिए कि तुम्हारे अंदर दर्द है। आँख में बूंद ना हो दिल में समंदर रखना। भले ही तुम्हारे आँख से आंसू ना गिरे लेकिन दिल में आंसुओं का समंदर हो।
दुनिया को नहीं पता चलना चाहिए कि तुम्हारे अंदर कितना गम है, तुम्हारे अंदर कितना दर्द है, वो दर्द नहीं दिखना चाहिए। भले ही दिल में आंस, आंसुओं का समंदर हो, लेकिन आँख से एक बूंद भी आंसू नहीं गिरना चाहिए, ठीक। और दर्द जो दौलत दर्द है, यानी कि दर्द की दौलत है, उसे दुनिया से छिपा कर रखना चाहिए। कल गए गुजरे ज़मानों का ख्याल आएगा, आज इतना भी न रातों को मनौवर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो समय, जो समय आने वाला है, जो समय आने वाला है, वो आने वाले समय में हम लोग अभी का जो समय गुजर रहा है उसको याद करेंगे, ठीक। तो अभी के समय को ऐसे मत गुजार दो कि आने वाले समय में जब हम लोग इस समय को याद करें तो हम लोगों को अफसोस हो, हम लोगों को रोना आए। अभी के समय को ऐसे गुजारो कि आने वाले समय में जब हम लोग इस समय को याद करें तो हमें अफसोस ना हो, ठीक। तो वही बोला जा रहा है कि अभी के समय को इतने अच्छे से गुजारो, अपने आप पर मनौवर रखो, ठीक, अच्छे से अभी के समय को गुजारो कि आने वाले समय में तुम्हें इस समय को याद कर कर अफसोस ना हो, ठीक। अपनी आशिफ्ता मिजाजी पे हंसी आती है, दुश्मनी संग से और कांच का पैकर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं Ahmad feraz कि अपनी आशिफ्ता मिजाजी पर, यानी कि अहमद, Ahmad feraz बोल रहे हैं कि मेरा जो मिजाज है वो बिखरा हुआ है, मेरे बिखरे हुए मिजाज पर हंसी आती है। मैं खुद एक कांच हूँ, कांच का पैकर हूँ और मैंने दुश्मनी ले रखी है एक पत्थर से। अब सोचो जब पत्थर और कांच टकराएंगे एक दूसरे से तो टूटेगा कौन? और विजुअली बात है कि कांच टूटेगा। तो वही बोल रहे हैं कि मैं खुद कांच हूँ और दुश्मनी पत्थर से ले रखा हूँ, और जब टकराएंगे हम दोनों तो मैं ही खुद चूर चूर हो जाऊँगा, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि अपनी आशिफ्ता मिजाजी पर हंसी आती है कि मैं खुद कांच हूँ और दुश्मनी पत्थर से ले रखा हूँ। आस कब दिल को नहीं थी तेरे आ जाने की, पर ना ऐसे के कदम घर से न बाहर रखना। यहाँ पर बोल रहे हैं Ahmad feraz कि मुझे आशा कब नहीं थी, मुझे आशा कब नहीं थी तुम्हारे आने की, पहले भी थी अभी भी है, लेकिन अभी ये जो आशा है इस तरह बढ़ चुकी है कि मैं अपने घर से बाहर कदम नहीं रख रहा हूँ कि अगर तुम आओगी और मैं बाहर रहूँ और मुझसे बिना बिला ही, मुझसे बिना मिले ही तुम चली जाओ, इसीलिए मैं घर से बाहर कदम नहीं रख रहा हूँ, ठीक। मुझे पहले भी आशा थी तुम्हारे आ जाने की, अभी भी आशा है, लेकिन अभी मैं घर से, घर से बाहर कदम नहीं रख रहा हूँ कि अगर तुम आ गई और मुझसे मिले बिना चली गई तो, ठीक। जिक्र, ये लास्ट लाइन है, लास्ट आप बोल सकते हैं शेर। लास्ट शेर को क्या कहते हैं आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ठीक। जिक्र उसका सही बज़्म में बैठे हो फ़िराज़, दर्द कैसा ही उठे हाथ ना दिल पर रखना। देखिए इसमें Ahmad feraz बोल रहे हैं कि फ़िराज़ अगर तुम कहीं जाओ, वो अपने आप को बोल रहे हैं कि फ़िराज़ अगर तुम कहीं जाओ किसी महफिल में और वहाँ पर जाकर तुम बैठो, अगर वहाँ के लोग तुम्हारे रिश्तेदारों की या फिर तुम्हारे महबूब की बात करें और उस वक्त तुम्हारे दिल को दर्द हो तो अपने हाथ को अपने दिल पर मत रखना, क्योंकि लोग समझ जाएंगे कि इससे इसका ज़रूर कोई रिश्ता है। या फिर अपने हाव भाव को चेंज मत करना, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन को चेंज मत करना, नहीं तो लोग समझ जाएंगे कि हाँ इससे तुम्हारा कोई रिश्ता ज़रूर है। ठीक, तो कहीं भी महफिल में जाओ, तुम्हारे महबूब की बात होती है तो किसी तरह नहीं लगना चाहिए लोगों को कि इससे इसका कोई रिश्ता है। अपने हाव भाव को, अपने व्यवहार को मत चेंज करना, कितना भी दर्द हो अपने दिल पर अपने हाथ को मत रखना। ठीक, तो ये था आप लोगों का लास्ट लाइन, ये है आप लोगों का पूरा gazal जिसको पढ़कर मैं आप लोगों को समझा दी, बहुत छोटा था। ठीक, तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 29 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 30 यानी कि 30 पढ़ेंगे, जो कि Ahmad feraz की दूसरी gazal है। ठीक, तो कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से शेयर सब्सक्राइब वगैरह आप लोग कर ही लीजिएगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।